आज अगर कोई भी शिक्षक स्कूल से गायब पाया गया तो वो सीधे सस्पेंड कर दिया जाएगा। KK Pathak ने नया आदेश दे दिया है, जिसके बाद स्कूलों से शिक्षक आज अगर गायब मिले तो उन्हें सस्पेंड किया जाएगा। तेरह जुलाई यानी कि आज बीजेपी के द्वारा विधानसभा का घेराव है। शिक्षकों के लिए बीजेपी का ये आंदोलन होने से पहले ही शिक्षा विभाग के द्वारा नोटिस जारी कर दिया गया है। आज अगर स्कूल से कोई भी शिक्षक गायब मिला तो फिर सीधे उसे सस्पेंड किया जाएगा। अभी तक नियम ये था कि अगर स्कूल में उपस्थिति दर्ज करवाकर शिक्षक गायब हो जाते हैं तो उनका वेतन काटा जाएगा, लेकिन आज बीजेपी के द्वारा विधानसभा का घेराव का नतीजा है कि शिक्षकों की लापरवाही पर उनको अब इसका खामियाजा भुगतना होगा। पूरी खबर आपको हम बताते हैं। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने बीजेपी के शिक्षकों के मुद्दे पर होने वाली आज विधानसभा के घेराव के पहले ही नोटिस जारी कर शिक्षकों को पहले ही चेतावनी दे दी है। साफ कहा है कि शिक्षकों को स्कूल में उपस्थित होना होगा, यह आदेश दिया गया है। और साथ ही ये भी कहा गया है कि अगर कोई भी शिक्षक स्कूल से गायब पाया जाता है, स्कूल में उपस्थित नहीं होता है, तो फिर उनको सस्पेंड कर दिया जाएगा। बिहार के शिक्षा विभाग की ओर से एक पत्र जारी किया गया है, जिसमें आज की तारीख देकर सरकारी स्कूल के सभी शिक्षकों को स्कूल में मौजूद रहने का आदेश दिया गया है। और अब स्कूल में शिक्षक मौजूद हैं या नहीं, इस आदेश को माना गया है या नहीं, इसकी जांच भी की जाएगी। आपको बता दें कि इसके निरीक्षण की जिम्मेदारी जिला स्तरीय पदाधिकारी, अनुमंडल के अधिकारी और प्रखंड स्तर पर अधिकारियों को दे दी गई है। स्कूल में जाकर जांच किया जाएगा कि शिक्षक स्कूल आए हैं या फिर वो आंदोलन में गए हैं, या फिर अगर स्कूल में उपस्थित नहीं भी होते हैं, उन्होंने नियम को नहीं माना होगा तो आज स्कूल में नहीं आए हैं तो ये उनके ऊपर काफी ज्यादा भारी पड़ने वाला है। शिक्षकों को सस्पेंड कर दिया जाएगा क्योंकि ये चिट्ठी शिक्षा विभाग के नए नवेले अपर मुख्य सचिव KK Pathak की ओर से जारी की गई है। और ये सब इसीलिए किया जा रहा है क्योंकि नई शिक्षक नियमावली को लेकर और डोमिसाइल नीति हटाए जाने को लेकर शिक्षा विभाग जो है वो इस नियम को जैसे ही लाता है, उसके बाद शिक्षक अभ्यर्थियों ने अपनी मांग को लेकर जिस तरीके से पटना में विरोध प्रदर्शन शुरू किया है, उसमें आज बीजेपी ने शिक्षकों के समर्थन में विधानसभा का घेराव करने का ऐलान किया है। बीजेपी शिक्षकों के हित में पटना के गांधी मैदान से विधानसभा तक मार्च करने वाली है, जिसमें बीजेपी के तमाम विधायक, सांसदों के साथ-साथ शिक्षक संघ के नेता, शिक्षक अभ्यर्थी और नियोजित शिक्षक भी शामिल होने वाले हैं। और अपने हक की लड़ाई में बीजेपी का साथ पाते हुए सरकार के खिलाफ इस आंदोलन को आगे बढ़ाने वाले हैं।
और अब इसी कड़ी में शिक्षा विभाग ने सख्त कदम उठाया है। आदेश दिया गया है कि जो भी शिक्षक दूसरे लोगों को भड़काने का काम करेंगे उनके खिलाफ भी एफआईआर दर्ज की जाएगी, उनके ऊपर भी कार्रवाई होगी। और साथ ही जो भाजपा के साथ मिलकर आज स्कूल में पढ़ाने के बजाय जाकर आंदोलन में शामिल होंगे, अपनी हक की लड़ाई लड़ेंगे, उनको भी सस्पेंड कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि जब से राज्य में नई शिक्षक नियमावली जारी की गई है, तभी से राज्य में शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा विरोध किया जा रहा है। बीपीएससी द्वारा परीक्षा लेने का भी विरोध जारी था। इसी बीच डोमिसाइल नीति को भी हटा दिया गया और अब इन सभी मुद्दों को लेकर शिक्षक एकदम से अपनी मांग को लेकर सरकार के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं। बीजेपी ने पहले ही ऐलान किया था कि वो 13 जुलाई को मार्च निकालेगी, विधानसभा का घेराव करेगी और अब स्कूल में बच्चों की पढ़ाई बाधित ना हो, कोई शिक्षक इस आंदोलन में ना चला जाए, इसी को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है कि आज अगर कोई भी शिक्षक स्कूल में उपस्थित नहीं रहता है तो उसे सस्पेंड किया जाएगा। बाकी अब इस निर्देश का पालन किया जाता है या नहीं, शिक्षक इसे मानते हैं या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। निरीक्षण करने के लिए अधिकारियों को भी स्कूल में भेजा जाएगा। तो वहीं दूसरी तरफ भाजपा के द्वारा शिक्षकों के हित में आज सरकार के खिलाफ आंदोलन की पूरी तैयारी हो गई है। अब इससे जुड़ी कोई भी नई जानकारी सामने आती है तो इस अपडेट को आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप नई शिक्षक नियमावली को लेकर, हटाई गई डोमिसाइल नीति को लेकर और जिस तरीके से विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है और सरकार बात मानने से इनकार कर रही है, वो कोई भी बदलाव नहीं कर रही है, इन सभी चीजों को लेकर आपकी जो कुछ भी प्रतिक्रिया है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहे Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।